शिखा सक्सेना है अगली कॉलर, स्वागत है आपका शिखा जी, हां जी नमस्कार स्वागत आपका जेहिन शिखा जी दाक्तार मेरे चार फुश्टन है पहला ही कि मेरे पेट में गैन बहुत बइस पर लिए है और दूसरा है कि एनू मेरे एस्पेंट के दोनों कंदों पे बहुत डर्ब रहता है और एक मेरा है कि एक हुझली बहुत है पैरों में और एक मुझे ने कभी कभी सांस लेने में दिक्कत हो जब से अस्पेमा की चिकायत हो एक होने लगी कुछ-कुछ उम्र कितनी है आपकी मेरी पैसेट साल है ठीक है एक तो खुझली है आपको और एक सांस में प्रॉब्लम है और ये उम्र जो है 65 साल की उम्र बड़ी खतरनाक होती है यहां बीमारियां आती है ये इस उम्र में खुझरती तोर पर खुझली तोर पर खुझली हो पाता है और दिल की रगों में चर्बी भर जाती है और खून पूरी तरह से पास नहीं हो पाता तो सांस फूलने की शिकायत होती है सीना भारी भारी रहता है अस्तमा सा लगता है पैदल चलो तो सांस फूलता है और कॉलिस्टॉल की भी इसमें ही शिकायत होती है इस हमर में और दिल की कोई भी बिमारी शुरू हो सकती है तो एक बहुत आसान नस्खा है या आपकी तीनों बिमारियों के लिए एक ही नस्खा काफी है खाने का सोडा एक चुटकी में जतना आ जाया है मीठा सोडा जिसे कहते है खाने का सोडा एक चुटकी एक गिलास पानी में डाले और एक चुटकी नमक जैतून असली जैतून का नमक ये असली लेना क्योंकि इसमें नखली बहुत आते हैं ये नमक एक विशेश नमक है जो स्वाद में नमकी नहीं होता लेकिन इसे नमक जैतून कहते हैं ये भी एक चुटकी पानी में मिला दें और ये पानी रोजाना दिन में दो बार पी लिया करें तो आपकी ये सारी समस्याएं में फाइदा होना मुम्किन है आपके पती को कंधों में दर्द है तो एक एकसरसाइज बता रहा हूँ और एक दवा बता रहा हूँ हो सकता है दवा की ज़रूरत भी ना पड़े एकसरसाइज अगर वो ठीक से कर ले लिए ऐसे बैठे मेरी तरह और ये ठोड़ी ऐसे मौड़ गया देखे ये ये मैं यहां तक ले आता हूँ कंधे तक ऐसे एक तो ये एकसरसाइज करें पिर ऐसे बैठें और ये कान कंधे से लगाए ये आप तीन तीन मिनट ये एकसरसाइज करें रोजाना मुझे मालूम है कि ये लगाता तीन मिनट कोई नहीं कर पाता तो एक एक मिनट करके तीन बार में तीन मिनट एक एक मिनट करके तीन बार में तीन मिनट डूसरी एकसरसाइज भी कर ले हो सकता है आपको दवा की जरुरत ही ना पड़े और आप बगेर दवा के अच्छी हो आपके पती दे हो लेकिन अगर जरुरत पड़े तो एक आता है गौन सिया असली लें नकली बहुत मिलता है आधा गिराम सुबा आधा गिराम शाम पानी या दूस से खाने के पश्चात खाने के बाद खिला दिया करें उनको भी फायदा होना मुम्किन है